नमस्कार, डेट है आज की 11 दिसंबर 2022 और आज जो था वो इवनिंग सेशन में कंडक्ट किया गया था टेट मेडिकल का पेपर। ये जो टेट मेडिकल का पेपर कंडक्ट किया गया था इसको हम डिस्कस करेंगे, जीके सेक्शन से स्टार्ट करेंगे। जो मॉर्निंग में पेपर कंडक्ट किया गया था ना टीजीटी टेट आर्ट्स का, वो तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो उसको देख लेना अगर आपको आने वाले एग्जाम में हेल्प चाहिए। अभी हम 121 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर बोलते हैं बोलते हैं in which year Mahmud Ghaznavi attacked on Kangra. तो महमूद गजनवी ने कांगड़ा पर कब अटैक किया था? आज मॉर्निंग की वीडियो देख लीजिए, 1009 ईस्वी में किया था। ऑप्शन डी सही आंसर है। आगे बोलते हैं धामी शूट आउट कब हुआ था? तो धामी गोलीकांड मॉर्निंग की वीडियो देख लीजिए, 1939 में हुआ था। ये क्वेश्चन भी हमने आज ही मॉर्निंग में डिस्कस किया है। आगे बोलते हैं in which district is Sach pass located. तो साच दर्रा किस जिले में स्थित है? साच दर्रा हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है। चंबा को ये पांगी से जोड़ता है, तो चंबा को पांगी, जब पांगी के लिए गेटवे कई बार पूछा जाता है ना, तो यही साच दर्रा पांगी के लिए रास्ता है, ये ध्यान रखना है। और पांगी का हेडक्वार्टर जो है वो किलाड़ में स्थित है, वो भी टेट के एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। 124 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं which is the highest mountain peak of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश की हाईएस्ट माउंटेन पीक कौन सी है? सिल्ला चोटी। सिल्ला चोटी हाईएस्ट माउंटेन पीक है हिमाचल प्रदेश की, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में स्थित है, झांस्कर रेंज में जो है ये आती है। 125 क्वेश्चन देखिए, पिन वैली नेशनल पार्क बोलते हैं कहाँ पर स्थित है? तो ये क्वेश्चन टेट आर्ट्स में भी पूछा गया था मॉर्निंग सेशन में कि पिन वैली नेशनल पार्क कहाँ पर है, ये लाहौल स्पीति में स्थित है। ऑप्शन ए सही आंसर है। ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क आपका कुल्लू में स्थित है। देखो जीके के ना 30 के 30 क्वेश्चन हमारे वीडियो से कवर हुए थे, एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आया था, तो अच्छी बात है ये, जिन लोगों ने देखी थी वीडियोस उनको डेफिनेटली 30 के 30 क्वेश्चंस में हेल्प मिली होगी। 126 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं in which district of Himachal Pradesh the site for Beradol solar project has been identified. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बेराडोल सौर ऊर्जा के लिए जो है स्थान चिन्हित किया गया है। बेराडोल परियोजना जो है ये कहाँ पर है? बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ऑप्शन ए सही आंसर है, ये ध्यान रखना। Beradol solar power project Giriraj Patrika में हमने पढ़ा है कि बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। आगे बोलते हैं कि when was the Himachal Pradesh institute of public administration, जिसको आप हिप्पा भी कहते हैं, set up at Fair Lawns near Shimla. तो फेयर लॉन्स के समीप हिप्पा को कब स्थापित किया गया था? तो फेयर लॉन्स के समीप हिप्पा को 1974 में स्थापित किया गया था। ऑप्शन सी सही आंसर है। आगे 128 में बोलते हैं, ये क्वेश्चन भी मॉर्निंग की वीडियो में डिस्कस हुआ था HP GK की, बोलते हैं who was the founder of Jaswan state. तो जसवां राजसी राज्य की स्थापना पूरब चंद ने की थी। किसी ने मॉर्निंग की वीडियो भी देखी होती ना तो भी कम से कम ये पाँच छः क्वेश्चन तो ठीक कर कर एटलीस्ट आए होते। 129 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं which district was formed in 1946 by merging 26 small and big princely states of Shimla hills. तो बोलते हैं कि 1948 में शिमला पहाड़ी राज्य की 26 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर किस जिले का गठन किया गया था? आपको पता है कि महासू जिले का गठन हुआ था। ऑप्शन सी सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन थोड़ा सा थोड़ा सा धुंधला आपको दिखेगा, मैं कंप्लीटली पढ़ देता हूँ क्वेश्चन को। बोलते हैं कि Himachal Pradesh became which state of India. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश का भारत का कौन से नंबर का राज्य बना था? ये भारत का अठारहवें नंबर का राज्य बना था। ऑप्शन डी अठारहवां एटीन्थ जो है वो सही आंसर है। 131 में बोलते हैं leader of leader of Bardoli Satyagraha पूछे गया है। तो बोलते हैं बरदोली सत्याग्रह 1928 में हुआ था। इसके लीडर कौन थे? इसके लीडर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। आगे बोलते हैं Hind Swaraj was written by, तो हिंद स्वराज किसने लिखी थी? अगर हम हिंद स्वराज किताब की बात करें ना, हिंद हिंद स्वराज जो था वो किसके द्वारा लिखी गई थी? ये लिखी गई थी महात्मा गांधी जी के द्वारा। ये आपने ध्यान रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महात्मा गांधी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो गया। आगे बोलते हैं बोलते हैं which of the following state have no Panchayati Raj institution institution at all. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश के किस राज्य में कोई भी पंचायती राज संस्थान नहीं है। पंचायती राज संस्थान कहाँ पर नहीं है? तो ये जो है ये आपके नागालैंड में नहीं है। ऑप्शन ए नागालैंड आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं which of the following are constituents of Indian parliament. तो बोलते हैं कि भारतीय संसद जो है उसके घटक कौन कौन है। पार्लियामेंट में क्या क्या आता है? प्रेसिडेंट आता है, लोकसभा आता है, राज्यसभा आता है, ये तीनों चीज़ें आती हैं। Option D all of these जो है वो सही आंसर है। 135 में बोलते हैं under the constitution of India education as a subject of legislation is included in. तो तीन चार दिन पहले जो पॉलिटी की वीडियो डिस्कस की थी उसमें मैंने बताया था कि कंकरेंट लिस्ट में ऑप्शन सी सही आंसर है, समवर्ती सूची में जो है ये आता है आपका जितनी भी एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ें हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं who represent India in the second round table conference held in 1931। बोलते हैं 1931 में जो दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था उसमें भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? वो किया गया था, देखो वैसे तो महात्मा गांधी जी ने किया था, महात्मा गांधी जी ऑप्शन में नहीं है तो सरोजनी नायडू भी साथ में गई थी, तो सरोजनी नायडू ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। 137 में बोलते हैं who among the following advocated party less democracy in India. ये पार्टी पार्टी लेस डेमोक्रेसी का जो कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया था ना, ये किसके द्वारा किया गया था? पार्टी लेस डेमोक्रेसी जो था ये सोच थी जे जेपी नारायण की, यानी कि जगत प्रकाश नारायण की। ये आपने ध्यान रखना है, जगत प्रकाश नारायण जरूर ध्यान रखें। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो गया। आगे बोलते हैं how many times normally tides come in 24 hours. तो देखो टाइड्स जो हैं वो चार बार आती हैं, ऑप्शन ए सही आंसर है। दो बार हाई टाइड्स आती हैं, दो बार लो टाइड्स आती हैं। तो इन्होंने टोटली टाइड्स आपसे पूछा है, चार बार हो जाएगा। 139 में बोलते हैं Atlantic and Pacific oceans are connected by. तो जो अटलांटिक और पैसिफिक ओशियंस हैं ये किस कैनल के द्वारा जो है वो जोड़े जाते हैं, किस नहर के द्वारा जोड़े जाते हैं। इनको जोड़ने के लिए पनामा कैनाल है आपकी, ऑप्शन सी पनामा कैनाल सही आंसर है। आगे बोलते हैं बोलते हैं फ्योर्ड, बोलते हैं कोस्ट है, ये कहाँ पर है कॉमनली, तो ये नॉर्वे ऑप्शन ए सही आंसर आ जाएगा।
इंटरनेशनल वुमेन डे कब मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल वुमेन डे एक बहुत इंपॉर्टेंट डे है और ये डे जो है वो 2022 में भी जब मनाया गया तब भी हमने डिस्कस किया था कि 8 मार्च को मनाया गया। इसकी थीम वगैरह भी हमने उस टाइम पढ़ रखी थी। और अगला क्वेश्चन देखिए 142 क्वेश्चन बोलते हैं Rupin valley is located in which district of Himachal Pradesh. Rupin घाटी बोलते हैं हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? रूपिन वैली आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में ही आती है। वैलीज हमने पढ़ी हैं सारी की सारी, तो बिल्कुल सही किया होगा आपने क्वेश्चन। बोलते हैं at what interval interval is Bhunda festival of Nirmand held. तो भुंडा फेस्टिवल को मैंने आपको क्या बताया था कि भुंडा फेस्टिवल को जो है वो कुंभ भी कहा जाता है, कुंभ भी कहा जाता है, तो ये 12 वर्षों के बाद आता है। ऑप्शन सी सही आंसर है। कालिंदी बोलते हैं वैदिक नाम है किसका? कालिंदी यमुना का वैदिक नाम है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। 145 में बोलते हैं कि what is the new chief justice name of Himachal Pradesh high court at present. तो बोलते हैं जो न्यू चीफ जस्टिस हैं हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट के, उनका क्या नाम है? उनका नाम है जस्टिस अमजद अमजद ए सईद। तो शायद ये लास्ट टाइम भी तो पूछा गया था टेट में क्वेश्चन, और हाई कोर्ट क्लर्क का जो exam है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर उसकी टेस्ट सीरीज आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं ना तो नीचे कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप अवेल कर सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस को शेप दे सकते हैं जो छोटी छोटी कमियाँ रह जाती हैं। आगे बोलते हैं when was the quit India movement started. तो बोलते हैं कि क्विट इंडिया मूवमेंट इनके भारत छोड़ो आंदोलन जो था वो कब स्टार्ट हुआ था। और कॉमनली हम क्या पढ़ते हैं कि 1942 में हुआ था। यहाँ पर जब एग्जैक्टली डेट के साथ आपसे पूछा गया है तो आप सही आंसर क्या करके आए होंगे इसका, आप एग्जैक्टली इसका सही आंसर कर कर आए होंगे अगस्त के महीने में और 7 अगस्त 1942। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। कहीं पर ना 8 अगस्त भी दिया गया है कि 8 अगस्त को जो था ये लॉन्च की गई थी। अब 8 अगस्त तो ऑप्शन में दिया नहीं गया है, वैसे आप 8 अगस्त याद रखना है, हो सकता है इस क्वेश्चन को स्क्रैप भी कर दिया जाए, ऑप्शन ही ऐसी दे दी गई है ना साथ साथ में, तो ये थोड़ा सा डाउटफुल है। आगे बोलते हैं when was new economic policy introduced in India. तो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जो है वो इंडिया में कब इंट्रोड्यूस हुई थी? न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी 1991 में इंट्रोड्यूस हुई थी। HPSSC ने भी कई बार ये क्वेश्चन पूछा है। आगे बोलते हैं क्वेश्चन में 148 में, यहाँ पर बोलते हैं which two countries does the Durand line separate. तो डुरंड लाइन इंडिया और अफगानिस्तान के बीच का बॉर्डर है, उसको डुरंड लाइन के नाम से जाना जाता है। आगे बोलते हैं when was United Nation Organisation was establish. तो यूएन डे भी मनाया जाता है, यूनाइटेड नेशन डे 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, तो 24 अक्टूबर 1945 को ही यूएनओ की स्थापना की गई थी। ऑप्शन डी सही आंसर रखिए। करंट अफेयर तो यहाँ पर पूछे नहीं गए थे। 150 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who wrote the book India wins freedom. तो इंडिया विंस फ्रीडम किताब किसने लिखी थी? ये इंडिया विंस फ्रीडम किताब अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो देखो मैंने बताया आपको कि लगभग सारे क्वेश्चंस कवर हुए हैं।
इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी एडवर्टीजमेंट निकलती हैं वो भी चीज़ें जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है ना वो सारा TELEGRAM पर भी आपको प्रोवाइड करवा दिया जाता है। TELEGRAM को ज्वाइन करना बेहद ही आसान है आपके लिए। अपना TELEGRAM ओपन करना, वहाँ से इस तरह से सर्च कर लेना at the rate all exam thirty one, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। चौबीस हज़ार एक दो सौ से अधिक लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए ताकि आपको भी टाइम टू टाइम जो है exam पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्प मिलती रहे हर एक exam में। तो इस वीडियो में इतना ही था। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.